मौ जनपत के प्रसिद समाज सेवी एवं भाजपा नेता होसला उपाध्याई के पुत्र आदित्य उपाध्याई को महामहिम राष्ट्रपती के अनुमोधन पर सुप्रीम कोर्ट के स्टैंडिंग काउंसिल न्यूप्त किया गया है सुप्रीम कोर्ट का स्टैंडिंग काउंसिल न्यूप्त होने पर आदित्य उपाध्याई को लोग कल्यान सेवा न्यास एवं जनपत के समाज सेवियो द्वारा अंग वस्त्र एवं स्मृती चिन्ध देकर सम्मानित किया गया यह सम्मान समारोह सहादत पुरास्थित्शप्ट प्री स्कूल में किया गया बताते चले की आदित्य उपाध्याई ने डिल्ली उनिवसिटी से लल्बी करने के बाद इंग्लेंड के कैम्बरिज उनिवसिटी से ललम की दिगरी हासिल किया उसके बाद बामवे हाई कोर्ट में एक वर्ष तक प्रेक्टिस करने के बाद 2019 से दिल्ली सुप्रीम कोर्ट में प्रेक्टिस कर रहे थे लेकिन महज 28 वर्ष की उम्र में ही महमहिम राष्ट्रपती ने आदित्य उपाध्याई को सुप्रीम कोर्ट का स्टैंडिंग काउंसिल म्यूप्त करने के बाद लोग कल्यान सेवा न्या सेवं समाज सेवियों द्वारा आदित्य उपाध्याई को सम्मानित किया गया उसी का यह नतीज़ा है कि मैंने जो भी हमति किया है उनके ही सुप्रिक्षाओं का असर है मैं यहां के पश्तित लोग कल्यान न्यास परिवार के सभी सब इसमें पाहर देख आभारत करता हूं क्यूंकि उन्होंने मुझे इस लायर समया और उन्होंने मुझे इतनी से भीच्षाएं दी जो आज फलिगोत हो रही है सेवा ही एक लक्षे है और कुशी सरी सिक्षा का एक सद्वियव हो सकता है तो यह एक अच्छा मंच है और आगे यहीं कोशिश रहेगी कि जो कल्यान न्यास के ही मार्धूम हों हम लोग जो समाज में वंचतवर्ग है जो कि शायद न्यायले तक नहीं कहुँच पाता है उस सब्सक्राइब करें न्यायले में मुकदमें रहे होते हैं उनमें अधिकतर मुकदमें असी परसंट से उपर जो है वो रामिल शेत्रों है जो कि जिनके लिए जो लीगल एट सर्विसेश है वो इतनी आसानी से उपलग दें तो इस मंच के मार्धूम सम यही कोशिश करेंग और जो भी जिस तरह की भी कानुमिक सहाइथा उनमुक्तान की जाए ताकि उनको उनके अधिकारों से परवगत कराए जाए जाए और अधिकारों को उनको पहुँचाया जाए जाए आज स्वी आधित्यू पाध्याजी जो भारत सरकार द्वारा सुप्रीम पोर्ट की स्टेंडिंग कॉंसिल नियुक्त के वे हैं उन्हों के मातल 28 स्वर्स की अवस्था में यह उपलग्दी हासिल की है यह माउव और पूर्वांचल के लिए एक गौरों का विशय है और इस